दोस्तों Pradeep Giri Academy चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अब हम चल रहे हैं दोस्तों GENERAL FORCE SYSTEM में। ऑलरेडी हमने इसके पहले एक लेक्चर ले लिया है, अब ये लेक्चर नंबर सेकेंड है। अगर आप देखोगे तो GENERAL FORCE SYSTEM का और ओवरऑल अगर मैं देखूँ तो ये I think lecture number six होगा, लेक्चर नंबर सेवन है यार। देखो बहुत अच्छे से मेहनत कर रहा हूँ। और अगर आप Pradeep Giri Academy application पे जाओगे तो और अच्छे से अपनी चीज़ों को कवर कर सकते हो। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो, uh, the forces 1 kilo newton, three, three kilo newton, 2.5 kilo newton on the vertical pole 6 meter high. Find the magnitude, direction and position of the resultant with respect to A. आपको क्या करना है दोस्तों, विथ रिस्पेक्ट टू ए क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले ये दिखाई दे रहा है मुझे GENERAL FORCE SYSTEM है। तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे ध्यान दूँ तो फोर्सेस को मुझे रिजॉल्व करना है। तो देखो ये force को अगर आप रिजॉल्व कर रहे हो, अरे बाप रे, ये force को अगर आप रिजॉल्व करने जा रहे हो तो देखो एक तो आपको ये डायरेक्शन मिलेगा, यहाँ पे कितना आएगा दोस्तों, थ्री, थ्री, देखो इस थीटा यहाँ पे तो डायरेक्ट कॉस थर्टी लिख सकते हो, और एक आपका ये रहेगा तो ये थ्री साइन थर्टी। तो ये आपने एक force दिखाया है, ये तो वर्टिकल force है, ये भी हॉरिजॉन्टल force है, तो सब परफेक्ट है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहला पार्ट क्या आएगा, summation of x, all the forces in x direction. एक वन किलो न्यूटन है, इस डायरेक्शन में आया तो माइनस, एक क्या आएगा दोस्तों माइनस थ्री कॉस थर्टी। ये सब मैंने समझा है कि जो भी एक्स इस डायरेक्शन में आता है हम माइनस लेते हैं। अब ये वाला पार्ट अगर आपका हो गया तो दो फोर्सेस हमने यहाँ पे दिखा दिए। अब यहाँ पे अगर आप इसे सॉल्व करने की कोशिश करते हो तो कैसे आएगा दोस्तों, देखो minus one minus three cos of thirty. तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे जो मेरा आंसर आ रहा है वो minus three point five nine eight. तो summation of F of x क्या आ रहा है minus three point five nine eight. आगे और भी लिखना है तो लिख दो, पर इतना ही सही है। अब देखो दोस्तों ये माइनस फॉर्म में आ रहा है तो इसको मैं फाइनली प्लस लिख दूंगा थ्री पॉइंट फाइव नाइन एट, और माइनस मतलब मुझे पता है एक्स का माइनस मतलब ये डायरेक्शन, तो इसको मैंने डायरेक्शन दिखा के इसको प्लस फॉर्म में लिख दिया। अब ये भी हो गया आपका, बहुत अच्छे से समझ में आया। अब नेक्स्ट पार्ट है दोस्तों, अब नेक्स्ट पार्ट मेरी बारी कहाँ पे है दोस्तों, देखो समीशन ऑफ, यहाँ पे हम क्या लेंगे वाई, समीशन ऑफ वाई निकालने की कोशिश करेंगे तो कैसे निकलेगा दोस्तों, जितने भी फोर्सेस वाई डायरेक्शन में है, तो वाई डायरेक्शन में अगर मैं बात करूँ तो एक force ये दिख रहा है टू पॉइंट फाइव, तो टू पॉइंट फाइव नीचे आ रहा है इसलिए माइनस, ये वाला भी force नीचे आ रहा है तो ये क्या होगा थ्री साइन ऑफ थर्टी। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ और भी कोई force तो मुझे दिख नहीं रहा है वाई डायरेक्शन में, तो ये minus two point five minus three sine of thirty की अगर मैं बात करूँ तो फाइनली यहाँ पे आंसर कितना आ रहा है दोस्तों, माइनस फोर। तो यहाँ पे जो मैं आंसर लिखूँ प्लीज़ यहाँ पे यूनिट मेंशन करना, summation of F of Y minus four, minus आ रहा है तो मतलब मुझे पता है डायरेक्शन वाई का कौन सा होगा दोस्तों, नीचे वाला, तो ये फोर लिखो, किलो न्यूटन लिखो और नीचे डायरेक्शन, तो ये वाला ही पार्ट आपका कवर हो गया। अब ये दो पार्ट अगर आपने कवर कर दिया तो अब नेक्स्ट टारगेट आपका क्या होगा, रिजल्ट है। अब मैं चाहता हूँ कि मैं नेक्स्ट पेज पे जाऊँ और मेरा डायग्राम तो मेरे साथ रहना ही चाहिए दोस्तों, बिना डायग्राम की तो चीज़ें सॉल्व नहीं हो पाएगी। तो क्वेश्चन चले जाएगा, क्वेश्चन चले गया, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, बस डायग्राम रहना चाहिए। तो देखो अब मैं रिजल्टेंट निकाल रहा हूँ। रिजल्टेंट का फॉर्मूला क्या है, summation of F of X का square, summation of F of Y का स्क्वायर। अब यहाँ पे summation of F of X कितना है दोस्तों, एफ ऑफ एक्स का वैल्यू कितना है, three point five nine eight का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर। तो फाइनली अगर आप कैल्सी से सॉल्व करोगे तो इसका आंसर आपको मिल जाएगा ये सभी को। अब देखो दोस्तों यहाँ पे अंडर रूट में अगर आप ले रहे हो तो यहाँ पे क्या आएगा, three point five nine eight का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर। तो फाइनली दोस्तों जो मेरा रिजल्टेंट आया फाइव पॉइंट थ्री एट आया, तो रिजल्टेंट का आंसर है फाइव पॉइंट थ्री एट और किलो न्यूटन हमने यहाँ पे लिख दिया। अब डायरेक्शन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई ये कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, तो ये डिपेंड करता है दोस्तों कि आपका एक्स कहाँ पे, ये डायरेक्शन है। देखो एक्स आपका ये था, वाई कौन सा था दोस्तों, ये डायरेक्शन। तो सीधी सी बात है ये थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा फिर से, जैसे हमने इसके प्रीवियस सम सॉल्व किया था, तो थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा। तो आपको जिस पॉइंट के रिस्पेक्ट में बोला होगा थर्ड क्वाड्रेंट की तरफ, वहाँ पे डायग्राम आपको क्या करना है, ड्रॉ करना है। तो अब सबसे पहले हम मोमेंट निकालेंगे। अब मोमेंट, समेशन ऑफ मोमेंट, कौन सा फिक्स पॉइंट बोला था इन्होंने, इन्होंने बोला था कि find the magnetic direction with respect to A, A को हमें फिक्स कंसिडर करना है, तो मतलब मोमेंट हमें ए पॉइंट से निकालना है। अब देखो दोस्तों सबसे पहली चीज़ ए पे जितने भी फोर्सेस आएंगे जीरो हो जाएगा। ये देखो ये force आ रहा है जीरो हो गया, हाँ ये मैं ले सकता हूँ वन, हाँ इसकी वजह से देखो डायरेक्शन क्या हो सकता है, देखो यहाँ से कलर चेंज करो, अ, अगर समझो यहाँ पे कलर नहीं चेंज हो, हाँ देखो यहाँ पे, और यहाँ से ये force आया, force ये आया तो ये कौन से डायरेक्शन में घूमने लगेगा दोस्तों, एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी का उल्टा। तो इसलिए ये क्या आएगा, प्लस इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है दोस्तों, यहाँ से अगर मैं परपेंडिकुलर डिस्टेंस की बात करूँ, देखो ये तो यहाँ से कितना है, थ्री मीटर है, तो इंटू थ्री आएगा। नेक्स्ट फोर्सेस देखो ये तो जीरो हो जाएगा, इसी पॉइंट पे आ रहा है, ये आप ले सकते हो, ये इधर जा रहा है, तो देखो ये क्या आएगा, three cos of thirty into, देखो यहाँ से, यहाँ से नीचे तक का डिस्टेंस कितना है, थ्री टू फाइव और वन सिक्स, सिक्स है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि ये प्लस आएगा कि माइनस आएगा, तो देखो दोस्तों यहाँ से ये पार्ट है, ये फोर्सेस यहाँ से लगा तो ये कौन से डायरेक्शन में घूमने लगेगा दोस्तों, देखो एंटी क्लॉकवाइज। अब एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन घूम रहा है तो क्या आएगा दोस्तों, प्लस। क्या आएगा दोस्तों यहाँ पे प्लस। अब देखो एक force ले लिया, दूसरा force ले लिया, तीसरा force लेना है दोस्तों। अब तीसरा force कितना है दोस्तों, टू पॉइंट फाइव इंटू इस वाले पॉइंट से इसका डिस्टेंस कितना है दोस्तों, one point five, one point five. अब प्लस आएगा कि माइनस, तो दोस्तों देखो यहाँ पे ये, अगर यहाँ से ये force आता है तो ये कौन से डायरेक्शन में घूमने लगेगा दोस्तों, क्लॉकवाइज। तो यहाँ पे ये क्या आएगा दोस्तों, क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज मतलब माइनस। अब क्लॉकवाइज मतलब माइनस है, मतलब summation of F of forces. अब देखो कैल्सी है हमारे पास, अगर मैं इस पूरे को कैलकुलेट करने की कोशिश करूँ तो देखो one into three, plus three cos, thirty into six minus two point five into one point five. तो फाइनली दोस्तों जो मेरा आंसर आ रहा है वो आ रहा है fourteen point eight three eight newton, kilo newton metre, क्योंकि किलो न्यूटन में दिया है तो ये वाला ही पार्ट हमने कवर कर दिया। अब ये वाला पार्ट अगर हमने कवर कर दिया तो अब हम चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट की ओर। यस, अब नेक्स्ट हमारा टारगेट क्या होगा दोस्तों, अगर आपने ये वाला पार्ट कवर कर दिया तो अब नेक्स्ट टारगेट आपका क्या होगा, आप क्या करोगे, तो नेक्स्ट टारगेट में आप यहाँ पे वेरिंगल्स थ्योरम अप्लाई करोगे, summation of moment of all forces at point A equal to resultant into D. अब समेशन ऑफ, हाँ, ये डायरेक्शन प्लस आंसर आया, मतलब ये क्या है, एंटी क्लॉकवाइज है, ये आपको पता होना चाहिए। अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये कितना है, fourteen point eight three, eight equal to R, R का वैल्यू कितना है दोस्तों, फाइव पॉइंट थ्री एट शायद आए, फिर भी हम देख लेते हैं पीछे, गलती नहीं होनी चाहिए। देखो हमारा फाइव पॉइंट थ्री एट आया और इनटू डी, तो ये fourteen point three eight three eight divide by five point three eight which is equal to, yes कितना आ रहा है आंसर, डिवाइड बाय फाइव पॉइंट थ्री एट। तो फाइनली हमारा जो आंसर आ रहा है दोस्तों टू पॉइंट सेवन फाइव आ रहा है, हो सकता है तो D which is equal to two point seven five metre, तो ये हमें डी का वैल्यू मिला। अब नेक्स्ट टारगेट है दोस्तों हमारा, हमें इसे लोकेट करना है। अब लोकेट करते टाइम दोस्तों देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला था कि हमारा जो रिजल्टेंट है दोस्तों थर्ड क्वाड्रेंट में आ रहा है, ये देखो यहाँ से थर्ड क्वाड्रेंट में आ रहा है, तो इससे ये पता चल रहा है कि इसका जो लोकेट होगा, जैसे ये अपना पॉइंट ए है। अगर मैं पॉइंट ए के अकॉर्डिंग अगर मैं इसको रोटेट करने जाऊँ तो दोस्तों देखो ये ए पॉइंट के या तो ये ऊपर हो सकता है, ए पॉइंट के या तो ये ऊपर होगा या तो ए पॉइंट के ये नीचे होगा। तो वही चीज़ हमें सीखना है कि ये ऊपर होगा कि नीचे होगा। तो इसके लिए हम क्या चेक करते हैं, मोमेंट। मोमेंट हमारा क्या आया दोस्तों, प्लस आया कि माइनस आया? देखो प्लस आया, तो मोमेंट हमारा क्या है दोस्तों, एंटी क्लॉकवाइज। अब एंटी क्लॉकवाइज आया तो आपको क्या करना है दोस्तों, देखो यहाँ अगर सपोज यहाँ पे आप चेक कर लिया करो हमेशा, और ये बहुत ही सिंपल सा है मेथड है, जैसे यहाँ से देखो फिक्स है और यहाँ पे से अगर force आया तो ये घूमने लगेगा। घूमेगा कैसे, एंटी क्लॉकवाइज। इस पे एक रील्स बना देना भाई। अब एंटी क्लॉकवाइज है और दोस्तों अगर सपोज यहाँ से समझो ये है, ओके हाँ देखो यहाँ से अगर समझो यहाँ से कोई force आ रहा है तो ये घूमेगा कौन सा, क्लॉकवाइज। तो दोस्तों अपने को अपना मोमेंट क्या आया है, प्लस आया है, तो अपने को क्या चाहिए दोस्तों, एंटी क्लॉकवाइज चाहिए। तो एंटी क्लॉकवाइज कौन दे रहा है भाई, एंटी क्लॉकवाइज ये दे रहा है, तो ये हमारा आंसर है। तो ये अपना रिजल्टेंट है और थर्ड क्वाड्रेंट में भी आ रहा है, तो थर्ड क्वाड्रेंट में कितना है दोस्तों, 5.38, अ, किलो न्यूटन। और दूसरी चीज़ है दोस्तों कि ये जो एंगल है आप यहाँ भी लिख सकते हो, अगर आप चाहिए तो यहाँ पे भी एंगल लिख सकते हो, तो एंगल जो भी आपका आया होगा तो यहाँ पे रिजल्टेंट का एंगल आप यहाँ से निकाल सकते हो दोस्तों। देखो मैंने शायद एंगल निकाला नहीं उस टाइम पे। Tan inverse summation of Y कितना है 4, समीशन ऑफ एक्स 3.598। तो अगर आप इसे सॉल्व करते हो तो देखो यहाँ पे tan inverse, uh, 4 divide by 3.598, तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे जो आपका आंसर है 48 आता है। 48 समथिंग आ रहा है तो मैं 48 डिग्री ले रहा हूँ। अब ये आपने अगर इसको 48 डिग्री ले लिया तो आपको यहाँ पे ये पार्ट आपको पता चल गया दोस्तों कितना है, 48 डिग्री। अब ये 48 डिग्री है, आपको पूरा बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया। अब दोस्तों यहाँ पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस आपको दिखाना है, तो यहाँ से इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस आएगा और ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है दोस्तों, 2.75 मीटर जो हमने निकाला। हो गया सम। मैं चाहता हूँ कि ये एक सम है, सॉरी ये एक सम है, ये आपको सॉल्व करना चाहिए। देखो ये सेम टू सेम सम है, यहाँ पे कुछ अलग नहीं है, बस फोर्सेस जो हैं वो थोड़े से उसके वैल्यूज अलग हैं। और अगर आप ध्यान से देखोगे हमें क्या करना है, ए वाले पॉइंट से ही चीज़ों को फाइंड आउट करना है, ए वाले पॉइंट से। बट अगर आप ध्यान से, हो सकता है यहाँ पे मोमेंट का आंसर नेगेटिव आ रहा है तो क्लॉकवाइज हो जाता है, क्लॉकवाइज हो जाता है, इसलिए ये और ये, तो इसलिए ये वाला सिलेक्ट किया है नीचे साइड में। तो मैंने बोला ना दो ऑप्शन है अपना, अगर थर्ड क्वाड्रेंट में आ रहा है। यही अगर फोर्थ, अगर समझो फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर आता तो ऊपर के साइड में एरो होता।
अगर समझो यही फोर्थ क्वाड्रेंट में आता तो ये डायग्राम इस साइड में आता, फोर्थ के साइड में। तो ये आपको समझना चाहिए। देखो अगर समझो ये फोर्थ, आप बोलते सर ये आपने कैसे सिलेक्ट किया कि ये ए पॉइंट के इसी डायरेक्शन में, दोस्तों थर्ड क्वाड्रेंट में आ रहा था, हमने स्टार्टिंग में देखा। अगर समझो ये, अगर समझो ए पॉइंट है, अगर समझो फोर्थ क्वाड्रेंट हमें बोला रहता तो फोर्थ क्वाड्रेंट यहाँ पे, तो यहाँ और यहाँ हम चेक करते। तो बहुत ही अच्छे तरीके से हमने ये पूरा का पूरा लेक्चर कवर किया। उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको बहुत मजा आया होगा। प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर देना और कमेंट कर देना, याद से कमेंट कर देना कि अगर आपने, अगर आपको पता होगा कि मेरा ऑफलाइन क्लास ऑलरेडी है, इतना सारा लेक्चर्स लेने के बाद भी मैं यूट्यूब पे आपके लिए इतना एफर्ट्स दे रहा हूँ और ये फ्री ऑफ कॉस्ट कर रहा हूँ। अगर आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हो तो आप यहाँ पे चीज़ें कवर कर सकते हो। साथ में अगर आप बहुत अच्छे तरीके से चाह रहे हो कि नहीं सर मुझे और अच्छे तरीके से और भी एग्जाम्पल चाहिए, नोट्स चाहिए, तो आप हमारे Pradeep Giri Academy application से जुड़ सकते हो। मतलब दोनों साइड है, मतलब जिससे वो कैपेबल है वो जाके वहाँ करे, हाँ, बट यहाँ पे ये करने के बाद थोड़े बहुत एग्जाम्पल का आपको और प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। बाकी मैंने कॉन्सेप्ट सब कुछ यहाँ पे समझा दिया है, बाकी वहाँ पे आप रहोगे तो वहाँ पे तो और भी एग्जाम्पल्स आपको मिलेंगे, उतना इनफ रहता है। तो चलो बाय बाय, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद दोस्तों।